दोस्तों, तारक मेहता का उल्टा चश्मा के सभी फैंस के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर है। तो अब दोस्तों, ये कंफर्म हो चुका है कि जो दिशा वकानी है, वो दया के रोल में वापस नहीं लौटने वाली तारक मेहता शो में। पूरी स्टोरी मैं आपको बताऊँगा दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों एक बड़ा मीडिया वेब पोर्टल है, काफ़ी फ़ेमस है कोई मोई। तो उन्होंने ये रिवील किया है तारक मेहता शो के एक सोर्स ने, काफ़ी करीबी सोर्स ने जो तारक मेहता की टीम में है, उन्होंने ये रिवील किया है कि दया ने बहुत पहले ही तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो छोड़ दिया है, लेकिन तारक मेहता मेकर्स ने पता नहीं क्यों इस बात को अभी तक पब्लिकली अनाउंस नहीं किया है। इसका रीज़न क्या है ये तो किसी को नहीं पता, लेकिन हाँ प्रोड्यूसर और डायरेक्टर उनको पता है कि दया भाभी जो है वो वापस नहीं आने वाली शो में, और ये अभी के टाइम में कंफर्म नहीं हुआ, ये काफ़ी पहले ही कंफर्म हो चुका था। वैसे दोस्तों इस न्यूज़ में काफ़ी हद तक सच्चाई भी लगती है, क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो यहाँ पर अभी हमने रिसेंटली देखा था कि सुंदरलाल जो है वो दया भाभी का मैसेज लेकर आता है, तो वहाँ पर डेफिनेटली दया भाभी खुद भी अपने घर से ही वो मैसेज रिकॉर्ड करके भेज सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने जो पुराने वाली क्लिप थी वो यूज़ की, उसके अलावा जो नया पार्ट था वो उन्होंने मिमिक्री आर्टिस्ट से मिमिक करवाया। तो जी हाँ दोस्तों, काफ़ी हद तक अब ये कंफर्म हो चुका है कि जो दया भाभी हैं वो तारक मेहता शो में अब नहीं लौटेंगी। तो आप दोस्तों इसके बारे में क्या सोचते हो, आपकी राय क्या है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।